राजस्थान में लोकसभा चुनाव के लिए इंडिया गठबंधन ने तैयारी तेज कर दी है। CONGRESS की तरफ से ashokgehlot ने दिल्ली में मुलाकात भी कर ली है। वहां पर बैठकों का दौर चल रहा है, मगर राजस्थान में अभी आम आदमी पार्टी, बसपा, सीपीएम और भारतीय आदिवासी पार्टी और CONGRESS में सतही लेवल पर कोई काम नहीं हुआ है। यहाँ एक सियासी खिचड़ी पक रही है। CONGRESS के अलावा अन्य दलों को इंतजार है कि दिल्ली में क्या तैयारी है, कौन किसके साथ जाएगा, इन सब बातों पर चुनाव निर्भर रहेगा। CONGRESS के अलावा सीपीएम, आप, बसपा और बीएपी एक सीट के इंतजार में है। इन सभी दलों को विधानसभा चुनाव में मिले समर्थक के हिसाब से दावा करने का मौका मिल रहा है। हालांकि कोई भी पत्ता नहीं खुल पा रहा है। आम आदमी पार्टी के राजस्थान प्रभारी विनय मिश्रा का कहना है कि देश हित में जो होगा उस पर फैसला लिया जाएगा। ये बड़ा चुनाव है, इस पर अभी तस्वीर साफ नहीं हो पाई है। इस सिलसिले में विनय अगले सप्ताह राजस्थान आ रही हैं। वहीं बसपा के प्रदेश अध्यक्ष भगवान सिंह बाबा का कहना है कि राजस्थान में टिकट की घोषणा बसपा सुप्रीमो मायावती करेंगी। अभी कुछ तैयारी नहीं है, जो वहां से फैसला होगा उसे यहां पर लागू किया जाएगा। भारतीय आदिवासी पार्टी भी अभी सीटों को लेकर कुछ कहने की स्थिति में नहीं है, मगर उनकी तरफ से दो सीटों को लेकर तैयारी चल रही है। बांसवाड़ा और उदयपुर पर उनकी पार्टी चुनाव की तैयारी में है। वहीं सीपीएम के नेता और पूर्व विधायक अमरा राम का कहना है कि यहाँ कुछ भी अभी तय नहीं हुआ है, सब कुछ दिल्ली से होगा, यहाँ तो CONGRESS ही तय करेगी। CONGRESS महासचिव स्वर्णिम चतुर्वेदी का कहना है कि इसके लिए दिल्ली में बैठकें हो रही हैं, जल्द ही कुछ सामने आएगा। बता दें, विधानसभा चुनाव में बीजेपी और CONGRESS के मत में बड़ा अंतर रहा। जहां बीजेपी को एक दशमलव पैंसठ करोड़ मत मिले तो CONGRESS को एक दशमलव छप्पन करोड़ मत मिले। इसमें खास बात यह है कि आरएलसी को नौ दशमलव छियालीस लाख मत मिले हैं। इतना प्यार पाकर आरएलसी अकेले चुनाव मैदान में नहीं जाना चाह रही, उसे भी किसी बड़े दल के साथ जाने की चाहत है। ऐसे में बसपा के दो विधायक चुनाव जीत कर आए हैं, आपके पास कोई भी विधायक नहीं है। ऐसे में सीपीएम को भी तीन दशमलव बयासी लाख मत मिले हैं। अलग-अलग क्षेत्रों में ये दल सीट मांग रहे हैं, मगर गठबंधन में कितना इन लोगों की सुनी जाएगी, ये एक बड़ा सवाल है।